Virtual card kya hai और इसे कैसे बनाएं, आज हम आपको इसी विषय के बारे में बताने जा रहे हैं और जानेंगे कि virtual card क्या होता है और इस कार्ड को हम online कैसे बना सकते हैं। आज के समय online खरीदारी में काफ़ी बढ़ोतरी हो गई है। आज लगभग हर internet चलाने वाला व्यक्ति internet से online खरीदारी कर रहा है, लेकिन online कुछ सामान खरीद से कई बार नुकसान भी उठाना पड़ सकता है, क्योंकि जब आप online को सामान खरीदते हैं तो आपको अपना डेबिट या क्रेडिट कार्ड की जानकारी शेयर करनी पड़ती है। हालांकि अगर आप चाहते हैं कि अपने डेबिट कार्ड की जानकारी को शेयर किए बिना online कुछ सामान खरीदा जाए तो आप virtual card का सहारा ले सकते हैं। तो हेलो और welcome friends, मैं हूं देबाशीष और चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
Spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag.
Virtual card kya hai? आपको बता दें कि यह एक डेबिट या क्रेडिट कार्ड की तरह ही होता है। इसमें आपको वह सभी जानकारी मिलती है जो आपको एक डेबिट और क्रेडिट कार्ड में मिलती है, लेकिन virtual card को आप सिर्फ internet में online ही यूज़ कर सकते हैं। इस कार्ड को कुछ समय के लिए ही बनाया जाता है। इसे आप डेबिट कार्ड की तरह ATM machine में प्रयोग नहीं कर सकते हैं। जब आप इस कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो इस कार्ड में आपको आपका नाम, कार्ड का नंबर, CVV, expiry date जैसी तमाम जानकारी मिल जाती है। इस वैधता कुछ समय की ही होती, इसके बाद ये कार्ड अपने आप एक्सपायर हो जाता है। हालांकि अगर आपने इस कार्ड को खरीदने के बाद कोई इससे कोई भी खरीदारी नहीं की है, इसके रुपए आपके अकाउंट में जमा यानी क्रेडिट हो जाते हैं। इस तरह इस कार्ड से आपका किसी भी तरह का नुकसान भी नहीं होता है। Virtual card kaise banaye? अब आप जान गए होंगे कि virtual card kya hai. यहाँ हम SBI bank के जरिए virtual card बनाना बताने जा रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के पास SBI का अकाउंट है। इस कार्ड को बनाने के लिए आपके पास SBI bank की नेट बैंकिंग होना जरूरी है, क्योंकि इससे ही इस कार्ड को बनाया जा सकता है। अगर आपके पास SBI की नेट बैंकिंग सुविधा नहीं है तो आप बैंक में जाकर नेट बैंकिंग का फॉर्म भरकर बैंक से नेट बैंकिंग की सुविधा ले सकते हैं। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो आप नेट बैंकिंग लेने का काम आप online भी कर सकते हैं। Virtual card को बनाने के लिए आपको दिए गए स्टेप्स फॉलो करना है। सबसे पहले अपने अकाउंट की नेट बैंकिंग साइट पर लॉगिन करना है। इसके बाद आपको मेनू में आपको कई ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको एक कार्ड पर क्लिक करना है। एक कार्ड पर क्लिक करते ही आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें पहला option State Bank virtual card का होता है। आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। अब आपके virtual card बनाने के लिए आपसे राशि भरने के लिए कहा जाएगा, तो यहाँ आप पर निर्भर करता है कि आप कितने रुपए का virtual card बनाना चाहते हैं। इसकी कार्ड को आप 100 रुपये से लेकर 50,000 रुपये तक का बना सकते हैं। राशि भरने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक OTP आएगा, जिसे बॉक्स में लिखने के बाद और कंफर्म करने के बाद आपका virtual card जनरेट हो जाएगा। इस कार्ड से आप कहीं भी online शॉपिंग कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो इस कार्ड को बनाने के बाद तुरंत या बाद में भी कैंसिल कर सकते हैं। कैंसिल करने का ऑप्शन भी आपको यहाँ मिल जाता है। तो इस तरह आप SBI net banking के जरिए virtual card बना सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप जान गए होंगे कि virtual card kya hai और इसे कैसे बनाएं। इस कार्ड को बनाने के काफ़ी फायदे हैं, क्योंकि इस कार्ड से शॉपिंग करके आप अपने डेबिट कार्ड की जानकारी सुरक्षित कर सकते हैं। इस कार्ड से शॉपिंग करने के बाद इस कार्ड की पूरी जानकारी एक्सपायर हो जाती है। कुछ शॉपिंग कंपनी क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग करने से कुछ परसेंट का डिस्काउंट देती है, तो आप इस प्रक्रिया से virtual card बनाकर इससे शॉपिंग करके online साइट से डिस्काउंट भी ले सकते हैं। I hope you like this information. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के संग शेयर करो। मैं मिलूंगा अगले वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद।